ये देखिए गाइस, यम्मी Tasty Shikanji हमने जो बना कर तैयार करी है, Refreshing, जो कि हमको बिल्कुल रिफ्रेश कर देगी, इतना टेस्टी, इतनी यम्मी। और इसका हम बताएंगे मसाला भी बनाना, जो कि एक बार इस तरह इस तरीके से बताएंगे ना आपको बनाना कि आप फट से पाँच मिनट नहीं लगेगा, आपकी shikanji बनकर तैयार हो जाएगी। जैसे चीनी वगैरह घोलने में हमको देर दिक्कत होती है तो वो भी हो जाएगा। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी। और ऐसे इंग्रेडिएंट हम यूज़ करेंगे जो हमारे पेट को और हमारे शरीर को ठंडक दें। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे बनी है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए कुछ मसाले हमने ले लिए हैं जो कि बहुत ज़्यादा शरीर में हमारे फ़ायदे करते हैं, ठंडक पहुंचाते हैं। जैसे कि ये ले लिया है हमने दो स्पून के करीब ज़ीरा, ये हमारा दो स्पून ज़ीरा है। और ये रहा लाल नमक एक स्पून। हमने देखिए इम्प जो पीस कर आता है उसमें इम्प्योरिटी होती है, इस वजह से हमने खड़ा लाल नमक लिया है, इसको तोड़ लिया है बारीक बारीक। और तीन स्पून हमने लिया है सौंफ और एक स्पून के करीब हमने लिया है काली मिर्च। तो चलिए इनको हमें क्या करना है, एक कढ़ाई रखी हमने अपनी फ्लेम पर, जीरे को डाल दिया है और जीरे को हम अच्छे से भून लेंगे। देखिए बहुत भूनना नहीं है, बिल्कुल काला नहीं करना है, बिल्कुल धीमी आग धीमी फ्लेम पर इसको रोस्ट करना है, ड्राई रोस्ट। और ये देखिए हमारा जीरा अच्छे से चटकने लगा है, तो इसका मतलब हमारा भुन चुका है जीरा। तो उसको हम चलाते हुए अच्छे से भून के अब अलग प्लेट में निकाल के देखिए रख लिया है। इसको होने देंगे ठंडा। और चलिए अब हम सौंफ अपनी भून लेते हैं, जो कि हमारी तीन स्पून है। तो इसको भी हम भून लेंगे तेज़ फ्लेम पर, इसको भी नहीं भूनेंगे क्योंकि तेज़ फ्लेम पर मसाले भूनने से जल जाते हैं और इसका टेस्ट तो तभी निकल कर आएगा जब हम धीमी फ्लेम पर इसे कुक करेंगे। ड्राई रोस्ट करना है। तो ये देखिए हमारी इसकी भी आवाज़ आने लगी चटकने की। तो क्या करेंगे, हमारा सौंफ भी भुन कर तैयार है। इसको भी हम अलग थाली में, उसी थाली में जिसमें हमने ज़ीरा निकाला था, बस उसी में हम निकाल करके रख लेंगे ठंडा होने के लिए। एक बात तो और पेट वगैरह बहुत अच्छे से ठंडा रखता है ये हमारा सौंफ। तो चलिए ये भी हो गया है। अब हम अपने ले लेंगे काली मिर्च। तो इसको भी, इसको बहुत नहीं भूनना है, बस हल्का सा गर्म करना है, जिससे कि जो इसके अंदर का ऑयल वगैरह होता है वो अच्छे से काम करने लगे। ये देखिए तो ये भी हो गया है। तो चलिए अब देखिए कि हमें क्या करना है। हमने फ्लेम कर दी है बंद और अब इसे भी हम अलग निकाल कर रख लेंगे। तो ये देखिए गाइस, ये सारे मसाले हमने एक में करके रख लिए हैं। इनको पूरी तरह से ठंडा होने देंगे और उसके बाद इनका हम करेंगे काम। और चलिए तब तक देखते हैं कि हमें अपनी shikanji कैसे बनानी है। पहले उसका तरीका देख लीजिए।
ये देखिएगा हमने अपना पैन रख दिया है, इस पर अब हम डालेंगे हाफ ग्लास पानी। देखिए हम दो ग्लास के हिसाब से बना रहे हैं, आप सिर्फ ये देखते रहिए कि हमने कैसे बनाया है। आप इसी हिसाब से आप स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। इस चीज़ को अपने हिसाब से क्वांटिटी में चीनी वगैरह ले लें। देखिए हमने हाफ ग्लास, हम दो ग्लास बनाएंगे, उसके हिसाब से हमने चार स्पून के करीब चीनी ऐड करी है। ये हमारी टेबल स्पून है, ठीक है। तो इसके हिसाब से हमने चार स्पून चीनी ऐड करी है। इसी तरह से आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना करके रख सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम इसे चलाते हुए पका लेंगे। एक बात और गाइस, देखिए हम इसे बॉयल होने तक सिर्फ पकाएंगे, ठीक है, क्योंकि हमें ये तुरंत ख़त्म कर देना है, हमें स्टोर नहीं करना है। अगर आप चाहते हो कि आप इसको स्टोर करना, ठीक है, स्टोर करना चाहते हो ज़्यादा क्वांटिटी में बना करके, तो आप इसको जैसे शहद होता है उसी कंसिस्टेंसी में, कंसिस्टेंसी तक पकाना है, ठीक करना है शहद की तरह, कि ऐसा भी नहीं करना है कि वो जम जाए रखने पर, मगर उसे ठीक करना है जिससे कि वो ख़राब ना हो। अच्छे से उसको कर कर के और बॉटल में भर कर रख लीजिए, और जब भी ज़रूरत हो बस निकाला, उसमें से डाल दिया और ठंडा चिल्ड वाटर डाल दिया, बस आपकी shikanji तुरंत तुरंत तैयार है। तो ये हमने तरीका बताया आपको कि आप इसी तरह से चाशनी की तरह बना करके रख लेंगे अच्छे से पका के, तो ये आपके काम आएगा। इसी तरह से आप पाँच मिनट में भी बना करके तैयार कर सकते हो। ये देखिए ये जो मसाले हमारे ठंडे हो गए थे, इनको हम ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। जो रेड नमक था वो भी हम अब इसमें ऐड कर देंगे। तो ये करीब हमारे एक से डेढ़ स्पून का नमक है, एक से डेढ़ स्पून के करीब। तो ये देखिए इसको हम कर लेंगे ग्राइंड अच्छे से। तो ये देखिए हमारा एकदम ग्राइंड हो गया है, फाइन बिल्कुल ग्राइंड हुआ। देखिए नमक आप मसाले के साथ ही ग्राइंड करें, जिससे कि इसकी सहायता से ना मसाले हमारे अच्छे से पिस जाएंगे, बिल्कुल फाइन हो जाएंगे। तो इस तरह के air jar air jar air tight jar में भर कर रख लें और आपके हमेशा से चलेगा। तो देखिए दो तरीके का हम shikanji बनाना बताएंगे, एक सिंपल और एक मिंट वाली। तो ये हमने डाल दिया है पुदीने की पत्ती कुछ, जैसा कि हमने बताया कि हम थोड़ी मात्रा में बना रहे हैं, तो एक ग्लास हम बनाएंगे सादी और एक ग्लास हम बनाएंगे मिंट वाली। तो देखिए मिक्सी में हमने चला लिया। इससे दो फ़ायदे हैं कि मिक्सी के जार का जो भी मसाला है वो हमारा आ जाएगा और हो जाएगा। तो ये देखिए इसमें अपनी वही जो चाशनी बना कर रखी थी वही हम इसमें ऐड करेंगे। और जिस जिस ग्लास से हमको बना, जिस ग्लास के हिसाब से हमें बनाना है तो उसी हिसाब से हमने देखिए डेढ़ ग्लास डाल दिया है पानी, क्योंकि अभी इसमें आइस क्यूब वगैरह पड़ेंगे तो ये हमारी फुल हो जाएगी। तो देखिए अब इसमें हम डालेंगे अपने एक स्पून के करीब मसाला, जो हमने ग्राइंड करके रखा है, और हमारी shikanji तैयार है बिल्कुल। तो देखिए पाँच मिनट नहीं लगा क्योंकि सारे इंग्रेडिएंट पहले से ही बना करके रखे थे हमने। तो इसमें हम डालेंगे अपने आइस क्यूब्स। तो इसे देखिए पहले हम करेंगे सर्व। तो ये देख सकते हैं ये हमने अपना आइस क्यूब्स डाल दी थी ग्लास में और ये देखिए सर्व कर दिया है सिंपल वाला। और अब देखिए जो मिक्सी के जार में मिंट हमने चला करके रखी थी, इसमें थोड़ा सा हम ऐड करेंगे अपना वही shikanji. और इसको क्योंकि shikanji हम थोड़ी बना रहे हैं तो इसमें हम चटनी की तरह पुदीना नहीं पीस कर डाल सकते। तो ये देखिए उसी गिलास से हम उसी जार में डाल दिया तो उसकी सारी मिंट हमारी shikanji में आ गई। तो ये देखिए इस तरह से हमने डालकर कर लिया, ठीक है। और आइस क्यूब भी डाल दिए तो ये बिल्कुल चिल्ड वाटर Chilled Shikanji बन करके तैयार है, एकदम यम्मी टेस्टी। इस गर्मी ज़रूर ये मसाला बना करके रखें जो कि shikanji के प्रेमी हैं। एक बात और गाइस, ये मसाला इतना अच्छा है, चाहे वो रायते में डालें, चाहे दही भल्ले में डालें, किसी भी चीज़ में डालें, ये कई प्रकार से मसाला यूज़ किया जा सकता है। तो हमारी ये रेसिपी अगर पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय बाय।